पुत्पले शंसभा साध्या इवज चित्रा महेश्वरी चित्चित्रोत्पले तिकतिता सर्वपाप प्रणाशिनी नमस्कार मैं दिनाथ राना चित्रोत्पलागी धाराचल चित्रशिंकला की 27 स्वी कड़ी में आपका स्वागत है मित्रों इस श्रिंकला की पिछली कड़ी में हमने आरंग में विराजमान माता महा माया जी के दर्शन किये आज की इस कड़ी में हम आरंग में ही विराजित भगवती दुरगा एवं देवी शीतला मया के दर्शन करेंगे तो आईए आरंब करते हैं आरंग में जहां भगवती महामाया जी के मंदिर का प्रवेश द्वार है उसी के निकट एक और प्रवेश द्वार दिखाई देता है भगवती मा दुर्गा जी के मंदिर का भगवती दुर्गाजी का यह मंदिर देवी महामाया मंदिर के ठीक समक्ष कुछी दूरी पर स्थित है वैसे यह मंदिर पुरातात्विक महत्व का अथ्वा प्राचीन मंदिर नहीं है परन्तु यदि आप भगवती महामाया जी के दर्शन करने आएं तब देवी दुर्गा जी के दर्शन भी अवश्य करने यह मंदिर आधुनिक शैली में निर्मित है एवं इसके भीतर स्वेत प्रस्तर निर्मित कोच अत्यंत सुन्दर प्रतिमाएं स्थित हैं मंदिर को भीतर से काच के टुकणों से सुन्दर ढंग से सुसज्जित किया गया है यहां अग्रपुज्य भगवान गणेश एवं महावीर हनुमान जी की स्वेत प्रस्तर से निर्मित प्रतिमाभी स्थापित है उत्तराभी मुखी इस मंदिर के गर्भगरिय को अत्यंत सुन्दर ढंग से सुसज्जित किया गया है जिसमें भगवती दुरगा मैया की स्वेत प्रस्तर से निर्मित एक अत्यंत सुसज्जित प्रतिमाभी स्थापित की गई है मंदिर के पीछे कुछी दूरी पर एक सरोवर इस्थित है जिसे स्थानिय लोग महामाया तालाब कहते हैं निश्चित है निकठी स्थित देवी महामाया मंदिर के नाम से ही इस तालाब का नाम महामाया तालाब रखा गया होगा इसके निकठी एक अत्यंत प्राचीन शिवलिंग के हमें दर्शन होती है यहां एक और मंदिर निर्मित है जिसके भीतर अत्यंत प्राचीन शिवलिंग स्थापित है यहां भगवान शिव कुमारेश्वर महादेव के नाम से पूजित है अब आईए यहां से चलते हैं शीतला पारा महामाया मंदिर से कुछी दूरी पर शीतला पारा में भगवती आदिशक्ती शीतला मैयाजी का यह सुन्दर मंदिर निर्मित है इसका प्रवेश द्वार अत्यंत आकरशक है दोनों और दो सुन्दर सिह बनाए गए हैं और इस मंदिर के प्रवेश द्वार को अत्यंत आकर्षक ढंग से सुसजित किया गया है। मंदिर आधोनिक शैली में निर्मित है। मंदिर भले ही आधोनिक है परंतु इसके भीतर स्थापित प्रतिमाएं अत्यंत प्राचीन है। भीतर प्रवेश करने पर मंदिर के आगन में दो लगु देवालै द्रिष्टी कोचर होती हैं। इनमें से एक में भगवान शिवजी का लिंग स्वरोप स्थापित है। पार्श्व देवाले में कुछ अत्यंत प्राचीन प्रतिमाएं हमें द्रिष्टी कोचर होती हैं जो पुरातात्विक द्रिष्टी से अत्यधिक महत्वपून हैं। हम अपने दक्षन हस्त की ओर देख रहे हैं प्रतम प्रतिमा भगवती चंडी जी की है जिनके हाथ में धाल एवं खडग हमें दिखाई दे रहा है। मंदिर का मुख्य गर्भगरी है पुर्वा भी मुख्य है जिसमें कृष्ण प्रस्तर से निर्मेत दो अत्यंत प्राचीन प्रतिमाएं विराजित हैं ये भगवती शीतला माता जी के नाम से पूजित हैं। इस स्थान से कुछी दोरी पर ब्राह्मन पारा स्थित है जहां भगवती महाकाली मंदिर के निकट भगवती महमाया मंदिर के पुजारी जी का घर है। श्री चंदन गोस्वामी जी जिनका परिचय हम पूर्व चल्चित्र में दे चुके हैं। उनके घर के निर्माण के समय कुछ अत्यंत प्राचीन प्रस्तर प्रतिमाएं यहां प्राप्त हुई जिनका हम अउलोगन करेंगे। आगन में खुदाई के समय यह प्रतिमाएं प्राप्त हुई हैं। इनमें हम कुछ नाईकाओं को विभिन्न मुद्राओं में देख सकते हैं। इनमें से एक नाईका अपने शरीर पर सर्प को लपेटी हुई है। सर्प काम का प्रतीक है और नाईका वस्त्रहीन है। इनके पार्शव में अन्यनाईकाओं को भी दर्शाया गया है। इनके पार्शव में कुछ और प्रतिमाएं भी दृष्टी गोचर होती हैं। संभौतह यह किसी द्वार्शाखा के भाग है। इन दोनों प्रतिमाखंडों के पार्शव में एक और वास्तुखंड है जिसमें मैथून का एक द्रिश्य दिखाया गया है। पूर्व के वास्तुखंड द्वार्शाखा के भाग हो सकते हैं। यह अन्यत्र किसी स्थान का भाग है। इन्ही के आंगन में एक अत्यंत प्राचीन शिवलिंग स्थापित है। आरंग में प्राप्त अन्य शिवलिंगों के समान यह शिवलिंग भी पुरातात्तिक महत्व के द्रिश्टी से महत्वपोन है। इनी के पार्श्व में कुछ अन्य अत्यंत प्राचीन प्रस्तर प्रतिमाये भी यहां सरक्षित की गई हैं यथा भगवान रिसिह की यह लगु प्रतिमा इस प्रकार आरंग में यत्र तत्र प्राचीन प्रतिमाओं का मिलना इस तथ्य को सिध्ध करता है कि प्राचीन काल में आरंग का प्रत्येक घर एक मंदिर हुआ करता था इस प्रकार आज के इस चल्चित्र में हमने आरंग में स्थित अनेक प्राचीन प्रतिमाओं का अउलोकन किया आगामी चल्चित्र में हम चलेंगे सिर्पूर तो बने रहे हमारे साथ वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद